एक बार की बात है, किसी जंगल में एक कौवा रहता था, वो बहुत ही खुश था, क्योंकि उसकी ज्यादा इच्छाएं नहीं थी, वह अपनी जिंदगी से संतुष्ट था, लेकिन एक बार उसने जंगल में किसी हंस को देख लिया, और उसे देखते ही सोचने लगा, कि ये प्राणी कितना सुंदर है, ऐसा प्राणी तो मैंने पहले कभी नहीं देखा, इतना साफ और सफेद, ये तो इस जंगल में औरों से बहुत सफेद और सुंदर है, इसलिए ये तो बहुत खुश रहता होगा, कोवा हंस के पास गया और पूछा, भाई तुम इतने सुंदर ह इसलिए तुम बहुत खुश होगे? इस पर हंस ने जवाब दिया, हाँ, मैं पहले बहुत खुश रहता था, जब तक मैंने तोते को नहीं देखा था, उसे देखने के बाद से लगता है कि तोता धरती का सबसे सुंदर प्राणी है, हम दोनों के शरीर का तो एक ही रंग है, लेकिन तोते के शरीर पर दो दो रंग है, उसके गले में लाल रंग का घेरा और वो सूर्ख हरे रंग का था, सच में वो बेहद खूबसूरत था, अब कौवे ने सोचा कि हंस तो तोते को सबसे सुंदर बता रहा है, तो फिर उसे देखना होगा, कौवा तोते के पास गया और पूछा, भाई, तुम दो-दो रंग पाकर बढ़े खुश होगे? इस पर तोते ने कहा, हाँ, मैं तब तक खुश था, जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था, मेरे पास तो दो ही रंग है, लेकिन मोर के शरीर पर तो कई तरह के रंग है, अब कौवे ने सोचा, सबसे ज्यादा खुश कौन है, ये तो मैं पता करके ही रहूँगा, इसलिए अब मोर से मिलना ही पड़ेगा, कौवे ने मोर को जंगल में ढूंढा, लेकिन उसे पूरे जंगल में एक भी मोर नहीं मिला, और मोर को ढूंटे ढूंटे वह चिद्धिया घर में पहुँच गया, त तुम्हारे साथ लोग फोटो खिंचवा रहे थे, तुम्हें तो बहुत अच्छा लगता होगा, और तुम तो दुनिया के सबसे खुश जीव होगे, इस पर मोर ने दुखी होते हुए कहा, भाई, अगर सुन्दर हूँ, तो भी क्या फर्क पढ़ डशता है, मुझे लोग इस चिद्यागर में कैद करके रखते हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई चिद्यागर में कैद करके नहीं रखता, और तुम जहां चाहो अपनी मर्जी से घूम फिर सकते हो, इसलिए दुनिया के सबसे संतुष्ट और खुश जीव तो तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तुम आजाद रहते हो, कौवा हैरान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की एहमियत कोई दूसरा बता गया, दोस्तों, ऐसा ही हम लोग भी करते हैं, हम अपनी खुशियों और गुणों की तुलना दूसरों से करते हैं, ऐसे लोगों से जिनका रहन सहन का माहौल हमसे बिलकुल अलग हो होती हैं, जो केवल हमारे पास हैं, लेकिन हम उसकी एहमियत समझ कर खुश नहीं होते, लेकिन दूसरों की छोटी खुशी भी हमें बड़ी लगती है, जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इग्नोर कर देते हैं.